डमी वेरिएबल्स पर कुछ और क्वेश्चंस उठाते हैं और थोड़ी और क्लैरिटी लेते हैं हमारे इस लेक्चर में जो Magnet Brains आपको प्रोवाइड कर रहा है 100% free of cost quality online education. ये तैयारी हम आपको करवा रहे हैं IIT-JEE Mains और JEE Advanced Mathematics की। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी है ही। इवन आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करके। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आपके सामने आपको एज अ होमवर्क क्वेश्चन दिया गया था और इसमें काफ़ी सारी मज़ेदार सी चीज़ें लिखी गई हैं। सबसे पहला स्टेटमेंट, आप ज़्यादा दिमाग मत लगाइए, आप सीधे सीधे अपनी स्टैंडर्ड सी प्रॉपर्टी यूज़ करिए। ये पूछ रहा है कि इसकी वैल्यू पाई बाय फोर है, ठीक है, ट्राई करते हैं सर। तो मेरे लिए जो प्रॉपर्टी है वो क्या है सर, ज़ीरो से पाई बाय टू। अब आप क्या करेंगे, zero plus pi by two minus theta है ना, तो यहाँ पर जो हो जाएगा वो क्या होगा भाई, साइन ऑफ, ज़रा गौर से देखिएगा, टू थीटा है तो आप सोचो ना, pi by two minus theta को टू से मल्टीप्लाई किया तो पाई बाई टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो pi minus two theta. Everyone agreeing with this, कोई डाउट तो नहीं है। वहीं दूसरी ओर अगर देखा जाए, वहीं दूसरी ओर अगर देखा जाए तो क्या बचता है भाई, यहाँ पर बचता है साइन थीटा। तो sine theta means what, sine theta means sine pi by two minus theta. देखो अभी ना मैं फिर भी आपके लिए एक एक स्टेप लिखता हूँ, आप ये सब आदतें मत डालिए। ये स्टेप मैंने इसलिए लिखी क्योंकि अगर मैं सीधे इसके बाद वाली स्टेप लिख देता तो ये क्या हुआ आपको समझ नहीं आता। पर आपका ब्रेन इतना कैपेबल होना चाहिए कि वो इतना दिमाग में ही सोच पाए कि अगली स्टेप ये है और इसके बाद क्या हो रहा है, सीधे आप वो लिखो। ये दिखना चाहिए कि पहले आ जाएगा sine pi minus two theta. अब पाई मतलब क्या आपका सेकंड क्वाड्रेंट, क्योंकि माइनस हो रहा है तो साइन साइन रहेगा, वहाँ पे साइन पॉजिटिव होता है तो ये हो जाएगा आपका साइन टू थीटा। तो ये तो रह रहा है साइन टू थीटा ही, लेकिन ज़रा गौर से सोचकर बताएं, sine ninety minus theta cos theta होता है, तो यहाँ पर ये बन जाएगा आपका cos theta d theta. I hope आपको अब प्रोसेस पता है कि अगर ये मेरे लिए आई था तो इसे भी अगर मैंने आई कहा तो दोनों को ऐड कर दें तो क्या मिलेगा भाई सर, दोनों को अगर आप ऐड करते हो तो आपको मिलेगा टू आई, और टू आई में ज़रा गौर से देखिए आपको एक हिस्सा कॉमन है, ये पूरा पार्ट कॉमन है, तो cos theta plus sine theta ऐसा एक पार्ट मिलने वाला है, जिसे अगर मैं देखूं तो यहाँ पर क्या मिलेगा भाई, जीरो से पाई बाय टू है ना, आपका under root over sine two theta तो है ही, और ऑफ कोर्स यहाँ पे जो दिख रही हैं चीज़ें वो क्या है, sine theta plus cos theta d theta. Everyone okay with that, कोई डाउट या परेशानी तो नहीं है इस बात को लेकर। चलो अगर ये सारी बातें समझ आई हैं, अगर ये सारी चीज़ें क्लियर हैं, है ना, तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ, जो क्या है वो नोटिस करना। I think अब अगर आपको चीज़ें देखनी है तो कुछ फॉर्मूले दिमाग में आ रहे हैं क्या, क्योंकि मुझे दिख रहा है sir sine theta plus cos theta, ये तो बहुत अच्छी चीज़ हो गई सर, क्योंकि sine theta plus cos theta के साथ अगर मैं यहाँ पर सब्सटीट्यूशन के बारे में सोचूं तो साइन टू थीटा से कुछ हेल्प मिलती है क्या। साइन टू थीटा को आप क्या लिख सकते हो, अगर साइन टू थीटा ही है हमारे पास पिक्चर में तो ज़रा सोच के देखो, हमने एक बात एक दफ़ा पढ़ी थी अगर आपको याद आ रही है, मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, ज़रा सोचना, सिंपल सा एक्सप्रेशन है। मान लो मैं लिखता हूँ आपके पास Sine theta minus cos theta का स्क्वायर। ज़रा मुझे बताओ आप sine theta minus cos theta का स्क्वायर क्या होता है, फिर हम बात करेंगे। Sir sine theta minus cos theta का स्क्वायर आपका होगा sine square theta plus cos square theta. क्या मैं उसे सीधे सीधे वन लिख सकता हूँ? Minus two sine theta cos theta, जो कि कितना हो जाएगा minus sine two theta. I hope आप मेरी बात समझ पा रहे हो। एवरीवन एग्रीइंग विद that? ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्या दिख रहा है कि साइन टू थीटा इधर लेकर आए, साइन टू थीटा को अगर इधर लेकर आए तो यकीनन तौर पर ये पार्ट यहाँ जाएगा। तो I hope आप मेरी बात समझ पा रहे हो। यहाँ पर मुझे जो दिखेगा वो दिखेगा ये, ये दिखेगा one minus sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर, किसके इक्वल है, साइन टू थीटा के। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, आपको नजर आएगा एक स्टैंडर्ड सा सब्सटीट्यूशन और ये क्वेश्चन खत्म होता दिखेगा। टू आई तो आई है, है ना, टू आई तो टू आई है ही, इसे मत छेड़िए अभी। ये दिख रहा है जीरो से पाई बाई टू, इसे जब लिखा तो ज़रा गौर से दिखेगा one minus sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर। I hope मैं इसे लिख सकता हूँ। और ऑफ कोर्स यहाँ पर जो लिखा है वो लिखा है sine theta plus cos theta. अब आप खुद बताओ कि आपको ये सब्सटीट्यूशन दिख रहा है कि अगर आप sine theta plus cos theta को किसी वैल्यू से रिप्लेस करते हैं, ज़रा गौर से देखिएगा प्लीज़। अगर मैं sine theta plus cos theta को लेट्स से कहता हूँ टी, तो आप ज़रा बताएं क्या निकल कर आएगा। सर यहाँ से चीज़ें जो बनेंगी वो होगी साइन थीटा का derivative cos theta, cos theta का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा, तो cos theta minus sine theta d theta. कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ क्या, क्योंकि इसके बजाय है ना मैं उल्टा इसे मान लूँ, क्योंकि ये मेरे लिए ज़्यादा सहूलियत भरा है, क्योंकि वहाँ से बात नहीं बन रही। मैं sine theta minus cos theta को ले लेता हूँ, है ना, एक छोटा सा फ़र्क, एक छोटा सा चीज़, प्लीज़ ध्यान सुनिएगा। Sine theta minus cos theta को अगर टी माना तो साइन थीटा का derivative cos theta, cos theta का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा, तो cos theta plus sine theta d theta आपका डी टी हो जाएगा। क्या आपको क्लिक कर रहा है जो मैं कहना चाह रहा हूँ? और अगर इस पॉइंट पर अब अगर बात निकली है तो जो टू आई आपका चल रहा है वो क्या आ रहा है वो सुनना ज़रा गौर से देखिए। जब ज़ीरो है, आई रिपीट, जब आपका थीटा ज़ीरो है तो ये रहा ज़ीरो और ये रहा zero, sine zero zero cos zero one, तो ये हो जाएगा कितना, माइनस वन। वहीं दूसरी ओर जब ये पाई बाई टू है, I hope आपको दिख रहा है, sine ninety one cos ninety zero, तो माइनस वन से वन तक आप डील कर रहे हो। किस फंक्शन से वो सुनना। आप जो डील कर रहे हो, आपने कहा sine theta minus cos theta को टी मान लेते हैं, तो आपने क्या किया भाई, आपने लिखा वन माइनस कितना, टी स्क्वायर, और of course sine theta plus cos theta d theta आपका क्या हो जाता है, डी टी। क्या ऐसा फॉर्मूला आपने कहीं ना कहीं पढ़ा है, a square minus x square अगर आपका अंडर रूट में लिखा हुआ है तो सर इसके लिए हमने सीधा सीधा फॉर्मूला पढ़ा है, अगर आपको एक कहानी याद आ रही है तो, और भूले नहीं हो तो। थोड़ा भी कंफ्यूजन है कि नहीं सर मैं तो ये फॉर्मूला भूल चुका हूँ, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो आप याद करो अपना वो पार्ट जहां हम यूनिटी को यहाँ पर ले आते थे और फिर फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन की अपनी कहानी चलाकर चीज़ें कर लिया करते थे। I hope अब आपको चीज़ें याद आ रही है जो मैं कहना चाह रहा हूँ, भूले तो नहीं हो बातें। क्या करते थे भाई, अगर इनके इस फॉर्मूले याद नहीं है तो वैसे फॉर्मूले इस स्टेज पर याद होने चाहिए, राइट। अगर चीज़ें भूल रहे हो तो वन इंटू आपने ये मान लिया, ऑफकोर्स अब क्या चीज़ें बच रही हैं सर, इसे अगर मैं कह लूँ फर्स्ट फंक्शन और इसे मैं कह लूँ आपका सेकंड फंक्शन, है ना, तो क्या निकल कर आएगा ज़रा उस पर बात करते हैं, ज़रा नोटिस करिएगा। आप क्या कहते हो sir, first function as it is, तो one minus t square as it is, second function का इंटीग्रेशन, तो सेकंड फंक्शन का इंटीग्रेशन मतलब वन का integration t minus integration of, integration of what, differentiation of first function, so one minus t square का डिफरेंशिएशन, आई होप आपको दिख रहा है। पहले तो वन बाई टू हो जाएगा, चेन रूल लगाना है, डिफरेंशिएशन है तो, तो वन बाई टू और इस एक्सप्रेशन की पावर माइनस वन बाई टू तो डिनोमिनेटर में जाएगा। तो पहले तो मुझे क्या दिखेगा, पहले मुझे दिखेगा वन बाई टू और डिनोमिनेटर में कितना, under root over one minus t square. मेरी बात समझ आ रही है सभी को बिना किसी परेशानी के। चेन रूल कहता है वन माइनस टी स्क्वायर का डेरिवेटिव माइनस टू टी है ना, तो यहाँ पर जो आएगा वो होगा कितना, माइनस टू टी, तो ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो मेरे पास सिर्फ क्या बचेगा भाई, टी। अच्छा एक और बात, यहाँ पर आप integration of first second function भी करेंगे तो सेकंड फंक्शन वन का इंटीग्रेशन आ जाएगा आपका कितना, टी स्क्वायर डी टी। क्या ये पार्ट समझ आ रहा है, कोई दिक्कत कोई परेशानी? आई होप आपको समझ आ रहा है। हम एक छोटी सी गड़बड़ कर रहे हैं, गड़बड़ जो मुझे फील दे रहा है वो ये गड़बड़ जो मुझे देख रहा है वो मेरे ख्याल से गड़बड़ नहीं है, चीज़ें सही हैं, चीज़ें बिल्कुल सॉर्टेड सी है अगर आप इसे देख पा रहे हो तो। पहले तो क्या ये पार्ट समझ आ रहा है जो बन रहा है, क्या t times under root over one minus t square आपका यहाँ पर आ रहा है, प्लस ऑफकोर्स आपका ये इंटीग्रेशन का साइन है, कितना इंटीग्रेशन का साइन लेकर आप चले हो t square upon under root over one minus t square. I hope हम चीज़ें सही कर रहे हैं। ये आपका under root over one minus t square as it is, one का इंटीग्रेशन टी माइनस साइन लगाया तो one by two under root over one minus t square denominator में है ना, फिर वन माइनस टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन माइनस टू टी और टी है ना, तो वो टू आपका कैंसिल होकर इस तरीके से पॉजिटिव साइन के साथ t square upon one minus t square बनाता है। क्या ये बात आप सभी को समझ आई? अब क्या, अब अगर मैं यहाँ पर, ये तो हमारा पार्ट सॉर्टेड है, ये तो हमारा पार्ट सॉर्टेड है, जो लिमिट क्या है माइनस वन से वन, तो इसको लेकर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जो मेरे लिए चिंता का विषय है वो क्या है भाई, वो अगर ये माइनस वन से वन होता तो कहानी कुछ और हो। तो देखो भाई सिंपल सा काम है, पहले तो ना यहाँ पर एक नेगेटिव साइन नहीं हटाता हूँ, तो नेगेटिव नहीं हटाना है तो यहाँ पर नेगेटिव रखा है, यहाँ पर नेगेटिव, कुछ गलत तो नहीं हुआ, कोई गड़बड़ नहीं है। अब एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर वन ऐड और वन सब्ट्रैक्ट करता हूँ, तो देखो वन ऐड किया तो ये रहा, वन सब्ट्रैक्ट किया तो ये, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या ऐसा क्यों किया, आई होप आपको दिख रहा है कि ये बड़ी सिंपल सी प्रोसेस है, इससे मैं चीज़ें थोड़ी आसानी से वर्कआउट कर पाऊंगा क्योंकि सब्सटीट्यूशन तो बात नहीं बना रहा है। अच्छा यहाँ पर देखो, जब अपर लिमिट रखता हूँ तो वन रखते ही one minus one zero, lower limit रखता हूँ तो वन माइनस वन जीरो, तो ये पार्ट तो ज़ीरो है, है ना, तो इसी पार्ट को सॉल्व करना है। माइनस कहाँ से कहाँ तक, माइनस वन से वन। फॉर्मूला बिल्कुल याद होना चाहिए, पर अगर नहीं याद है तो ये चीज़ें आई होप आपको याद है कैसे बनती हैं कैसे होती हैं। तो आप क्या करोगे, one minus t square upon under root, तो ये अंडर रूट वाला पार्ट कैंसिल कर देगा और यहाँ सिर्फ आपके पास क्या बचेगा, वन माइनस टी स्क्वायर। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो?
कुछ गलत तो नहीं कर रहा हूँ मैं, आई होप नहीं कर रहा हूँ, चीज़ें सही हैं इस तरीके से। वापस हम वहीं तो नहीं चले जा रहे जहाँ से हमने चीज़ें शुरू करी थी, क्योंकि मैं वापस इस वाले पार्ट को बनता हुआ देख पा रहा हूँ कि आप लगा रहे हो अंडर रूट कितना, वन माइनस टी स्क्वायर। चलो देखते हैं जो होगा। प्लस में ऑफकोर्स आपका कितना आ जाएगा, प्लस में आपका आ जाएगा क्या भाई, माइनस वन से वन। अच्छा चलो, है ना, राइट हैंड साइड पर आपका क्या चल रहा है, टू आई चल रहा है, ठीक है, है ना, राइट हैंड साइड पर टू आई चल रहा है, बहुत खूब। अब देखना मज़ेदार बात, अब हो जाएगा क्वेश्चन सॉल्व, क्योंकि मैं इसे भी टू आई की तरह ट्रीट करके फोर आई बना दूंगा। आई होप आपको बात समझ आ रही है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये माइनस है, समझ रहे हो ना, ये माइनस है, तो minus of minus one plus one, तो यहाँ पे आ जाएगा one upon under root over कितना, वन माइनस टी स्क्वायर। क्या आप मेरी बात से सहमत हो? आई थिंक अब आपको ये समझ आ रहा है कि सर ये तो वापस वही बन गया है, तो ठीक है बनने दो। आपको ये क्या दिख रहा है, वन माइनस टी स्क्वायर जो है ये आपका क्या था, टू आई, तो वाजिब से बात है ये टू आई है तो टू आई इधर आया तो कितना हो जाएगा, फोर आई। तो फोर आई जो होगा वो आपका किसके इक्वल होगा, वो होगा माइनस वन से वन। अब आप समझो ना बात को, under root over one minus t square है ना, ये जो डिनोमिनेटर में one upon under root over one minus t square, ये साइन इनवर्स टी का फॉर्मूला है, याद आया क्या? आई होप आपको चीज़ें क्लिक हो रही हैं। तो ये हो जाएगा आपका साइन इनवर्स टी, कहाँ से कहाँ तक, माइनस वन से वन तक। तो ठीक है, यहाँ पर जो है आपके पास माइनस वन से वन तक कौन है भाई, sine inverse t. So let's put a sine inverse t here, minus one से वन तक, और फोर आई तो है ही। आई थिंक अब चीज़ें मुझे दिख रही हैं कि बनती हुई कि एग्जैक्टली कहाँ जा रही हैं, ज़रा देखिएगा। साइन इनवर्स वन कितना होता है, pi by two, minus sine inverse minus one minus pi by two, तो माइनस माइनस प्लस है ना, और ये फोर आपका आ ही रहा है यहाँ, तो फोर और ये आई, तो क्या मुझे दिख रहा है पाई बाय फोर बनता हुआ। आई होप आपको समझ आ रहा है इस क्वेश्चन को हमने कैसे सॉल्व किया और कैसे आंसर निकाला, अपनी स्टैंडर्ड मेथड यूज़ करके क्वेश्चन को फिगर आउट किया। क्या इस क्वेश्चन में भी दोबारा यही थॉट प्रोसेस अप्लाई की जा सकती है अगर सोचा जाए तो? ट्राई करते हैं, देखते हैं, वही सेम प्रॉपर्टी वही सेम कहानी। मेरा यकीन करिए काफ़ी क्रूशियल प्रॉपर्टी अगर आप देख पा रहे हो तो। याद रखना, जब नेगेटिव और पॉजिटिव में वही सेम आइडेंटिकल नंबर दिखता है definite integration में, तो मैं चाहूंगा कि मैं सीधे जहां जहां एक्स दिख रहा है उसे माइनस एक्स से रिप्लेस करूं। क्यों? क्योंकि this plus this minus x, so this plus this will be zero, zero minus x minus x. तो यहाँ पर मुझे माइनस एक्स दिख रहा है, है ना, तो मेरे लिए जो ये आई था वही आई अपडेट होकर क्या हो जाएगा, minus one by root three से कहाँ तक, वन बाई रूट थ्री। और इसे देखकर घबराना मत, है ना, थोड़ा पेशेंस रखना, आपको चीज़ें बहुत ईजिली सॉल्व होती दिखेंगी। यहाँ पे तो x की एक इवन पावर है तो माइनस एक्स की पावर भी वही बना के रखेगा, लेकिन अगर यहाँ देखते हैं तो ये हो जाता है कॉस इनवर्स, है ना। यहाँ गौर से सुनिएगा, आपको जो दिखेगा वो दिखेगा माइनस टू एक्स अपॉन कितना, one plus x square. सुन रहे हो आप लोग? तो इस तरीके से कुछ चीज़ें हो रही हैं, जो चीज़ें निकल कर आ रही हैं, बन रही हैं या मटीरियलाइज हो रही हैं। सर अब आपका क्या कहना है? मेरा कहना है भाई कि आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला पता है कि कॉस जो आपका थीटा होता है, याद करिए, बाय the way cos नहीं है, ये कॉस इनवर्स है, ये जो है जनाब ये आपका कॉस इनवर्स है। अब फिर वही बात, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में ये सारी बातें हम करेंगे कि आपका कॉस इनवर्स एक्स जो होता है उसे आप कैसे लिखते हैं अगर आपका ये पार्ट कुछ अलग तरीके से बदल रहा है तो। आप देखो x कहाँ से कहाँ तक है सर, x आपका minus one by root three से वन बाई रूट थ्री तक है, और अगर ऐसा है, अगर x जो है आपका वो minus one by root three से वन बाई रूट थ्री तक है, तो आप बात समझने की कोशिश करो, प्लीज़ ध्यान से सुनना। वन प्लस एक्स स्क्वायर तो सीधी सीधी सी बात है सर, आपका एक पॉजिटिव वैल्यू रखेगा, बहुत अच्छी बात है। माइनस टू एक्स, यहाँ पे ये चेंज आ जा रहा है कि ये जो माइनस टू एक्स है, अब देखो जब यहाँ पे प्लस टू एक्स था तो भी वैल्यूज आपकी वैसी की वैसी चल रही थी, अगर माइनस टू एक्स है तो भी आपकी वैल्यूज ऐसी की ऐसी चल रही है। बट क्या मैं यहाँ पर एक छोटी सी प्रॉपर्टी यूज़ कर सकता हूँ कि अगर मेरे पास लिखा हुआ है कॉस इनवर्स माइनस एक्स, तो मैं इसे लिख लूँ pi minus cos inverse x. Sir ये प्रॉपर्टी कब से आई, आपने कब पढ़ाई, हमें तो ये सिखाया नहीं गया। मेरा कहना है ये प्रॉपर्टी आप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में बहुत खूबसूरती के साथ पढ़ेंगे, पर अभी फ़िलहाल बस मान लीजिए कि ऐसा होता है, है ना। तो इस क्वेश्चन को अगर मैं लिखूं तो ये मेरे लिए क्या बन जाता है, आई है ना minus one by root three से प्लस वन बाई रूट थ्री तक। आगे जो कहानी आपकी चल रही है वो क्या, x to the power four upon one minus x to the power four, ये क्या हो जा रहा है भाई, x to the power four upon one minus x to the power four. आगे क्या, कॉस इनवर्स। अब इस वाले पार्ट पर अगर बात की जाए तो ये क्या बन जाएगा सर, ये आपका बन जाएगा पाई माइनस कॉस इनवर्स, कितना भाई गौर से देखिएगा, two x upon one plus x square. ऐसा करने से क्या फ़ायदा, क्या हमारे मतलब का काम हुआ, वो सुनना ध्यान से देखना। ये आपका आई है, है ना। देखो आप ज़रा गौर से देखो आई क्या बन रहा है, बहुत गौर से देखना क्वेश्चन खत्म होने के, अगर आप इंटेलिजेंटली सोच पा रहे हो तो। देखो ये एक आई था और इस आई को अगर आपको मानना है तो अंदर मल्टीप्लाई करो, आपको खुद कुछ दिखेगा। देखो ये आई क्या हो जाएगा, minus one by root three से वन बाई रूट थ्री, है ना, x to the power four upon one minus x to the power four. सुन रहे हो आप लोग, मल्टीप्लाई किससे किया, पाई से, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई पाई, है ना, माइनस, आप सुनना ध्यान से, ये कितना हो जाएगा minus one by root three और क्या one by root three. I hope आप सुन रहे हो, बहुत अच्छे से सुन रहे हो। और क्या, this x to the power four upon one plus x to the power four times क्या, cos inverse of two x upon one plus x square. Everyone listening and understanding. ये डी एक्स ऑफकोर्स यहाँ चलना है, यहाँ भी आपका डी एक्स चलना है। इस पार्ट को ज़रा गौर से देखो और अपने क्वेश्चन से मैच करो, क्या कुछ मेल मिलाप हो रहा है। वाजिब से बात है सर, ये आपका बन रहा है आई, तो इस आई को उठा के इधर लाए तो क्वेश्चन हमारे लिए क्या बन जाता है, क्वेश्चन बनता है two I is equal to minus one by root three से वन बाई रूट थ्री तक, पाई कांस्टेंट है तो उसे बाहर रखिए। और क्या सर, अब जो सवाल महज आपका बच रहा है वो है x की power four upon one minus x की पावर फोर डी एक्स। पहले तो आपको ये बात रियलाइज़ हो रही है कि ये जो एक क्वेश्चन था जो कुछ बहुत ही अजीबो गरीब सा था, इसे हमने ऐसे किसी क्वेश्चन में कैसे कन्वर्ट कर लिया, क्या इस बात से तो कोई परेशानी नहीं है। अगर ये बात समझ आई तो सर एक छोटा सा काम करने की कोशिश करते हैं। मैं इसमें सीधा सीधा सा वन ऐड और वन सब्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। I hope you all okay with that. तो जब ऐसा किया तो देखो क्या दिखेगा, ये बहुत ध्यान से सुनना। Two I is equals to, मैंने नेगेटिव साइन मान लो कॉमन लिया तो माइनस पाई दिख रहा है, ये minus one by root three से plus one by root three तक दिख ही रहा है, बिल्कुल दिख रहा है सर। यहाँ पे जब माइनस साइन लगाया तो मैंने टेक्निकली यहाँ पर माइनस लगाया, तो ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है माइनस क्या आपका एक्स की power four upon one minus x की पावर फोर। आप डिनोमिनेटर से भी कॉमन ले सकते थे, कोई खासा फर्क पड़ता नहीं है। मैंने क्या किया, यहाँ पर वन ऐड किया और ऑफकोर्स वन सब्ट्रैक्ट किया। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? और ये कहाँ जा रहा है, आई होप अब आपको दिख रहा है। अगर इस पार्ट को सॉल्व करने की कोशिश की जाए तो ज़रा गौर से देखना क्या बनेगा, उस पर बात करते हैं। अब आपका जो बनेगा टू आई, वो उसमें माइनस पाई तो बाहर है ही, है ना, minus one by root three से आप plus one by root three तक हो, लेकिन इसमें जब चेंजेस आएंगे, पहला तो दिस अपॉन दिस वन, आप सुन रहे हो क्या, और वन का इंटीग्रेशन एक्स, और जब उसमें लिमिट्स रखी जाए तो one by root three minus minus one by root three यानी टू बाई रूट थ्री। तो एक जो छोटा सा पार्ट दिख रहा है वो यहाँ पर टू बाई रूट थ्री तो दिख ही रहा है, है ना। तो पहले तो वो चीज़ हिस्सा हटा के मैं यहाँ लिख देता हूँ टू बाई रूट थ्री, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा minus two pi by root three. लेकिन ऑफकोर्स माइनस पाई यहाँ भी शिफ्ट होगा, आगे पुश होगा, तो minus one by root three से वन बाई रूट थ्री, है ना। अब सुनिएगा ध्यान से, और प्लीज़ ध्यान से बहुत अच्छे से सुनना और समझना चीज़ों को। यहाँ पे जब आपने पुश किया है इसे तो माइनस वन था, तो माइनस पाई माइनस वन से जब मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा प्लस पाई, और ये क्या हो जाएगा वन अपॉन कितना भाई, one minus x to the power four. तो ये कुछ एक ऐसा पार्ट दिख रहा है। आई होप ये पार्ट सॉल्व हो चुका है। बस मुझे अभी ये छोटा सा एक दूसरा हिस्सा जो बच रहा है इसे सॉल्व करने की जल्दी है। मैं क्या पार्शियल फ्रैक्शंस की हेल्प लेकर इसे सॉल्व करने की कोशिश कर सकता हूँ? सर पार्शियल फ्रैक्शंस कैसे पिक्चर में आ गए? अरे भाई वन माइनस एक्स की पावर फोर को आप क्या लिख लोगे? आप इसे लिख लोगे वन माइनस एक्स स्क्वायर और वन प्लस एक्स स्क्वायर। कुछ याद आया? तो ज़रा इस क्वेश्चन को लिखा जाए और समझा जाए तो two I is equal to है ना minus two pi by under root three. मैं कह रहा हूँ पार्शियल फ्रैक्शंस लगाओ, शौक से लगाओ, पर उसको लगाने से पहले कॉमन सेंस लगा लो, क्योंकि पार्शियल फ्रैक्शंस में थोड़ी मेहनत है ना, तो अगर कॉमन सेंस से चीज़ें निकल रही हैं तो पहले प्रायोरिटी उसे दीजिए। सुन रहे हैं क्या आप लोग? तो सुनिएगा ध्यान से और बहुत अच्छे से सुनना। मैं इसे दो हिस्सों में तोड़ के लिखना चाह रहा हूँ। तो एक तरफ ऑफकोर्स आपका क्या आ जाएगा वन plus x square और एक तरफ क्या आ जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर, है ना। अब मेरी बात समझना और बड़े ध्यान से सुनना। मान लो यहाँ भी वन होता और यहाँ भी वन होता और यहाँ प्लस होता, मैं मान रहा हूँ, फिर देखूंगा जो एडजस्टमेंट्स करने होंगे। ये आ जाता वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये वन प्लस एक्स स्क्वायर यहाँ आ जाता, तो one minus x square plus one plus x square, तो माइनस एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, तो न्यूमरेटर में प्लस टू बचता। उस प्लस टू को एडजस्ट करने के लिए डिवाइड बाई टू यहाँ लगा दो। आई थिंक अब ये जो एक्सप्रेशन है ये इसके इक्वल है। मेरी बातें समझ आई क्या? आप करके देख लो। One minus x square plus one plus x square, x square हटा तो plus two upon one plus x square one minus x square, तो टू को ये टू कैंसिल कर देगा। क्या आपको मेरी बात समझ आई? तो यहाँ पर इसे मैंने यहाँ एक डी एक्स लगा दिया और ये जो है आपका minus one by root three से plus one by root three d x यहाँ लगा दिया। आई थिंक अब इन दोनों को लेकर फॉर्मूले आपने पढ़े हैं, इन दोनों एक्सप्रेशंस को लेके, चाहे वो one upon one plus x square हो या फिर आपका one upon one minus x square हो, दोनों के सिंपल से फॉर्मूले आप जानते हो। अपनी वैल्यूज रखो और अपना आंसर निकालो और क्वेश्चन खत्म करो। कैसे? ध्यान से सुनना। टू आई जो है वो तो है ही, टू आई आपको दिख रहा है, ये कितना है भाई? ये है आपका minus two pi by under root three. अब आगे की कहानी सुनना और बहुत ध्यान से सुनना। जो ये पाई बाई टू है जनाब, ये आपका पूरा ओवरऑल इस पूरे एक्सप्रेशन में आ रहा है, है ना, गलती मत करना। पाई बाई टू सब में मल्टीप्लाई हो रहा है तो मैंने ऐसा लिखा। बताओ one upon one plus x square, sir ये टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला है, तो टेन इनवर्स एक्स आपकी हो गई भाई लिमिट, है ना। तो यहाँ पर जो चीज़ें निकल कर आ रही हैं सर, पाई बाई टू को भी बाहर रखते हुए, है ना, मल्टीप्लिकेशन है ये। टेन इनवर्स एक्स में आप क्या रखेंगे भाई, minus one by root three और plus one by root three. वैसे इसका भी निदान आप कर सकते हो, आगे आने वाले समय में प्रॉपर्टी पढ़ेंगे कि ये सेम बात है लेकिन साइन चेंज है, तो इसको और आसान बना सकते हैं क्या, इस बारे में यकीन करिए हम बहुत अच्छा एक डिस्कशन करेंगे। क्या आपको याद है one upon a square minus x square का कोई फॉर्मूला? अब इसे पार्शियल फ्रैक्शन में कन्वर्ट मत करो, सीधा a square minus x square वाला ही फॉर्मूला लगा लो, है ना। तो उसकी हेल्प से ये हो जाते हैं सर वन अपॉन टू है, सो वन अपॉन वन, है ना, log of mod of x minus a. अब एक्स माइनस ए मतलब मतलब x minus one, x plus a मतलब एक्स प्लस वन, और इस तरीके से वन अपॉन वन के बारे में तो सोचने की ज़रूरत नहीं है। जो यहाँ पर लिमिट लगनी है वो क्या हो जाएगी भाई, वो आपकी हो जाएगी वही वापस minus one by root three से plus one by root three तक। क्या आपको दिख रहा है? फाइनली बस हमें अब इसे सॉल्व करना है और अपना आंसर निकालना है। तो आई की जो फाइनल वैल्यू आ रही है ये टू कैंसिल, तो पहले तो आ रहा है माइनस पाई बाई कितना, and root three. Cross check कर लीजिएगा, है ना, कुछ भी गड़बड़ ना हो। बस मैंने चीज़ें लिखी तो हैं पर कहीं कुछ मिस कर दिया होगा तो पूरा खेल बिगड़ जाएगा। अब सुनना ध्यान से, यहाँ से शुरू करते हैं। बताओ tan inverse one by root three, one by root three है थर्टी डिग्री, यानी कितना, पाई बाई सिक्स। ये भी आपका क्या होगा, पाई बाई सिक्स।
लेकिन negative pi by six, but वो पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि लोअर लिमिट माइनस करोगे तो pi by six plus pi by six मतलब थर्टी प्लस थर्टी कितना हो जाएगा, पाई बाई थ्री। तो यहाँ पर मुझे एक जो चीज़ दिखेगी वो क्या दिखेगी, पाई बाई थ्री। सुन रहे हो आप लोग? सर यहाँ पे क्या दिखेगा ज़रा देख लेते हैं। जब वन बाई रूट थ्री रखूँगा है ना, तो क्या दिखेगा, लॉग ऑफ, गौर से सुनिएगा, one by root three minus one, one by root three plus one, तो ये हो जाएगा one minus root three, one plus root three. समझ रहे हो क्या? तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ कितना, one minus root three upon one plus root three. अब देखो ये तो पॉजिटिव है, लेकिन वन माइनस रूट थ्री कैसा होगा ज़रा गौर दीजिए। Sir root three one point seven three two होता है तो ये नेगेटिव होगा, मैंने इस पर क्या लगा रखा है मॉड, तो इसे पॉजिटिव बनाना है। तो पॉजिटिव बनाने के लिए वन माइनस रूट थ्री को क्या लिख देता हूँ, रूट थ्री माइनस वन, मतलब मैं मॉड हटा ले रहा हूँ टेक्निकली, तो ऐसा मैं कर सकता हूँ क्या। फिर करूँगा मैं माइनस क्या, लोअर लिमिट। अब जब लोअर लिमिट को पास किया तो मैंने क्या पास किया, minus one by root three. थोड़ा गौर से देखना है ना, minus one by root three pass किया तो ये हो जाएगा minus one by root three minus one, और यहाँ पे minus one by root three plus one. I hope आपको ये बात समझ आ रही है। तो न्यूमरेटर में minus one minus root three आ जाएगा, सुन रहे हो क्या आप, न्यूमरेटर में minus one minus root three आ जाएगा और डिनोमिनेटर में minus one plus root three आ जाएगा, क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर के रूट थ्री हट जाएंगे। एक छोटा सा काम, अभी मॉड तो जो है वो तो है ही, क्या मैं नेगेटिव साइन और कॉमन ले सकता हूँ? बिल्कुल ले लो सर। तो न्यूमरेटर में रूट थ्री प्लस वन बन जाएगा या वन प्लस रूट थ्री बन जाएगा, जो आप लिखना चाहो। और यहाँ से नेगेटिव साइन कॉमन लिया तो वन माइनस रूट थ्री बन जाएगा। I hope आपको दिख रहा है ये कितना बन जाएगा, वन माइनस रूट थ्री। फिर वही बात, ज़रा आप गौर से देखिए, समस्या क्या है। समस्या महज इतनी सी है सर कि आपका ये जो एक्सप्रेशन है, आप देख पा रहे हो क्या गड़बड़ दे रहा है, वो गड़बड़ ये दे रहा है सर कि ये वन माइनस रूट थ्री एक नेगेटिव वैल्यू है, तो इसका मॉड अगर हटाना है तो ये नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव बना लेंगे। तो पॉजिटिव बनाने के लिए वन माइनस रूट थ्री को मैं क्या लिख लूँगा, मैं लिख लूँगा उसे root three minus one. Everyone okay with that? Any confusion so far? अब अगर इसे सिंप्लीफाई किया जाए तो मैं अगर, I hope आपको याद होगा, लॉग ए अपॉन बी को आप लॉग बी अपॉन ए लिख सकते हो, बट नेगेटिव साइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव, तो root three minus one numerator में और root three plus one denominator में। कोई परेशानी तो नहीं? अब आप खुद समझ पा रहे होंगे कि हम किस तरफ जा रहे हैं। सर ये कुछ है, ये भी वही कुछ है, तो ये हो जाएगा कितना, two times log of this, तो ये पूरा पार्ट हट जाएगा। I hope आप मेरी बात से एग्री करते हो और चीज़ें समझ पा रहे हो भली भांति बहुत अच्छे से। आप चाहे तो इसे और सिंप्लीफाई करिए, वरना मेरा कहना है अब रुक जाइए, और कितना करोगे, मतलब और क्या करोगे। अब इससे ज़्यादा चीज़ें सिंप्लीफाई होने को मुझे दिख नहीं रही हैं चीज़ें कि और कुछ इसमें गुंजाइश है। तो मुझे क्या क्या चीज़ें दिखी, minus pi by root three है ना, यहाँ पे आपका of course pi by two जो था वो था, और टू जो आया तो उस वजह से क्या हो गया पाई बाई फोर है ना, और आपका जो अंदर जो चीज़ें हैं वो क्या दिख रही हैं सर, पाई बाई थ्री दिख रही है और आपका टू टाइम्स ये चीज़ें जो दिख रही हैं वो तो दिख ही रही हैं। तो इस तरीके से मेरा ये पूरा ओवरऑल एक्सप्रेशन बन रहा है जो हमारा फाइनल आंसर होगा। क्या इस क्वेश्चन के किसी भी स्टेप में कोई डाउट है, कहीं पर कोई कन्फ्यूजन है, कहीं पर भी कोई हेजिटेशन? आई होप नहीं है, है ना। चीज़ें बिल्कुल स्मूथ सी चली हैं, चीज़ें बिल्कुल सॉर्टेड सी हमने रखने की कोशिश की है। ये पाई बाई थ्री हो जाता है, ये कुछ ऐसा आ जाता है। चलो यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ता हूँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला सवाल आपका कुछ इस तरीके से, यहाँ भी मेरे पास चीज़ें हैं और वही डमी वेरिएबल जो है आपका, जो ये प्रॉपर्टी है उसी को अप्लाई करके क्वेश्चन हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, बट थोड़े से अरेंजमेंट्स के साथ थोड़ी तिकड़म बढ़ा के। मैं चीज़ें कुछ ऐसे लिखना चाह रहा हूँ, ज़रा गौर से देखिएगा ताकि सब्सटीट्यूशन मेरे लिए आसान हो जाए। तो वही बात वापस, जहाँ जहाँ x दिख रहा है, आई रिपीट, जहाँ जहाँ x दिख रहा है वहाँ वहाँ पर zero plus one minus x से रिप्लेस कर सकता हूँ क्या? बिल्कुल कर सकते हो। तो देखते हैं इस प्रॉपर्टी से हमारा क्या फ़ायदा होता है ना। तो i is equal to zero से वन, न्यूमरेटर में तो dx है ही, डिनोमिनेटर में ये रखा फाइव है ना, टू के साथ x है तो ये जाएगा two times one minus x, two times one minus x, तो टू माइनस टू एक्स। सुन रहे हो क्या आप लोग? फिर यहाँ पे रखा तो minus two times one minus x का क्या स्क्वायर। ये बात समझ आई, कोई दिक्कत? अच्छा आगे अगर बढ़े तो भाई ये देखो, ये वन तो वन है ही, plus e to the power two minus है ना फोर टाइम्स क्या वन माइनस एक्स। तो इस तरीके से ये चीज़ें भी हो जाएंगी और ये ओवरऑल आपका एक्सप्रेशन बनेगा। अब ज़रा चीज़ें देखते हैं और समझते हैं कि क्या निकल कर आ रहा है। सर देखो फाइव प्लस टू तो क्या हो जाता है सर, फाइव प्लस टू तो सेवन हो जाता है, तो इसे तो आप सेवन कर लो, बढ़िया है ना। वन माइनस एक्स स्क्वायर क्या हो जाता है sir, one minus x square को मैं थोड़ा अलग लिख रहा हूँ, वन है ना प्लस एक्स स्क्वायर माइनस क्या टू एक्स, माइनस टू को भी अंदर मल्टीप्लाई किया तो minus two minus two x square और क्या प्लस फोर एक्स। तो एक ऐसा एक्सप्रेशन यहाँ पर आ जाएगा है ना। तो ये वाला एक्सप्रेशन मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। यहाँ पर जब आपने इस माइनस टू को मल्टीप्लाई किया अल्टीमेटली तो चीज़ें कुछ ऐसी दिखेंगी। कैसी दिखेंगी? Minus two minus two x square plus of course कितना फोर एक्स। कोई दिक्कत, कुछ गड़बड़ आई होप नहीं हो रही है, है ना। सर थोड़े और चेंजेस कर लेते हैं, थोड़ी और चीज़ें एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर अगर मल्टीप्लाई किया जाए तो गौर से देखना, minus four, two minus four कितना सर, टू माइनस फोर आपका आ जाएगा माइनस टू है ना, माइनस फोर अंदर गया तो कितना प्लस फोर एक्स, तो जाएगा minus two plus four x. Please ध्यान से सुनना, यहाँ पर जो पावर में आएगा वो होगा ई की power minus two plus four x. ज़रा इसमें और इसमें कोई भी रिजेम्बलेंस पा रहे हो, कोई भी क्लैरिटी पा रहे हो? थोड़ा और अगर सिंप्लीफिकेशन आपको लग रहा है कि नहीं सर इसे मैं थोड़ा और बेहतर बना सकता हूँ, तो देखो four x minus two x, तो ये कितना बचेगा, ये आपका प्लस टू एक्स बचेगा। अच्छा एक और बात, सेवन माइनस टू कितना हो जाएगा, सेवन माइनस टू आपका जनाब हो जाएगा फाइव, आई होप आप देख पा रहे हो, तो ये कितना हो जाएगा प्लस फाइव।
कोई परेशानी? तो कुछ मिल रहा है अगर आप ध्यान से नोटिस कर रहे हो तो। क्या मिल रहा है सर? देखो फाइव प्लस टू एक्स, देखो मैं इसको ऐसा लिख देता हूँ ना, five plus two x minus two x square, तो ये तो ऐसा का ऐसा मुझे मिल जा रहा है। प्लीज़ ध्यान से देखना, क्वेश्चन खत्म होने को है अगर आप गौर से देखें तो। सर ये है five plus two x minus two x square, तो लकीली ये तो वापस वही बन गया। इसमें थोड़ा ध्यान से आप देखो आपको कुछ नजर आएगा, अगर नहीं आ रहे तो मैं इसे ऐसे लिखता हूँ, minus two plus four x को अगर मैं यहाँ पर ऐसे लिखूँ तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, ई की power negative of two minus four x. I hope मैं ऐसा लिख सकता हूँ। ज़रा गौर से देखना, इससे अगर डिनोमिनेटर में लेकर आया तो ये हो जाएगा वन अपॉन दिस, है ना, और वो यहाँ वन से मल्टीप्लाई होकर न्यूमरेटर में आ जाएगा। तो टेक्निकली मेरे पास जो एक्सप्रेशन बनकर आएगा, मेरे पास जो एक्सप्रेशन बनकर आएगा वो होगा ई की power two minus four x d x numerator में और डिनोमिनेटर में one plus e to the power two minus four x. क्या आपको बात समझ आई कि क्वेश्चन कैसे खत्म होने को है? ज़रा देखिएगा ध्यान से और बहुत अच्छे से देखना कि ये आई और इस आई को अगर मैं ऐड करूं तो ये बनेगा टू आई, है ना। और आप बड़े आराम से देख पाओगे सर कि जब इन दोनों को ऐड किया जाए तो दोनों के डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम, तो न्यूमरेटर में e to the power two minus four x plus one दिखेगा जो इसको कैंसिल कर देगा, तो हमारा सवाल बन जाएगा वन अपॉन कितना भाई, five plus two x minus two x square d x. ये सबसे पहले तो आपका सवाल बना है जिसमें ऑफकोर्स I का अगर ये टू इधर लाए तो ये वन बाई टू हो गया। क्या अब ये क्वेश्चन मेरे लिए एक मुश्किल सवाल है? क्या आपने इस क्वेश्चन को कभी सॉल्व नहीं किया? क्या आप नहीं जानते कि sir a square plus x square या a square minus x square या x square plus a square जैसा कुछ बना लाऊं तो बात बन जाएगी? पर स्वाभाविक सी बात है यहाँ माइनस एक्स स्क्वायर है तो ये a square minus x square जैसा कुछ सीन बनेगा। पहले तो क्या ये नीड, ये ज़रूरत और ये बात समझ आ रही है? तो ज़रा कोशिश करते हैं डिनोमिनेटर को कन्वर्ट करने की, है ना। तो जो आई है वो तो आई है ही, वन बाई टू जो है वो तो है ही, ज़ीरो से वन जो लिमिट है वो भी ऐसी की ऐसी, इनमें कोई छेड़खानी हम नहीं कर रहे हैं। पर अगर अब मैं आपसे बात करूं तो देखना ध्यान से और बहुत गौर से देखना, मैं यहाँ पर फाइव को तो फाइव रख रहा हूँ, फाइव को नहीं छेड़ रहा, है ना। तो ध्यान से देखना प्लीज़, फाइव को नहीं छेड़ रहा, है ना, और माइनस टू कॉमन लिया, माइनस टू कॉमन लिया। जब माइनस टू कॉमन लिया आपने तो यहाँ पर क्या बच रहा है sir, x square minus x, है ना। यहाँ अंदर क्या बच रहा है भाई, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स। अब इसी बात को थोड़ा दोबारा और अच्छे से लिखने की कोशिश मैं करता हूँ, है ना। ये जो है वो है, है ना, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स है। I hope आप देख पा रहे हो। माइनस टू कॉमन लिया तो ये minus two x square plus two x हो जाएगा जो कि यहाँ लिखा हुआ है। लेकिन अब अगर मैं इस पार्ट को एक परफेक्ट स्क्वायर कन्वर्ट करने की कोशिश करूँ तो देखो ध्यान से, ये लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस एक्स, तो एक्स स्क्वायर है, माइनस एक्स को ऐसा लिख दूँ तो चलेगा क्या? फिर मैं इसमें वन बाई टू का स्क्वायर ऐड कर लूँ तो चलेगा क्या? फिर मैं इसमें से वन बाई टू का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर दूँ तो चलेगा क्या? कुछ बातें समझ आई जो किया या जो हुआ अभी, ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों हुआ, उस पर बात करते हैं। नोटिस करिएगा, ज़ीरो से वन डी एक्स। फिर क्या करना है सर, फिर आई थिंक अगर मैं आगे बढ़ूँ तो ज़रा प्लीज़ ध्यान से देखिए, फाइव माइनस टू टाइम्स इस पार्ट को देखो, यहीं पर क्वेश्चन खत्म होने को है, ज़रा गौर से देखना प्लीज़। बस एक छोटा सा चैलेंज, एक छोटी सी प्रॉब्लम जो आप सबको नज़र आ रही होगी कि ये क्या दिख रहा है sir, A square plus B square minus two A B, तो ये हो जाएगा टू टाइम्स कितना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। लेकिन सर इसमें एक और गड़बड़ है, क्या ये जो माइनस टू है ये माइनस वन बाई फोर से भी तो मल्टीप्लाई होगा, तो कितना हो जाएगा प्लस टू बाई फोर यानी प्लस वन बाई टू, है ना। तो यहाँ पर मुझे प्लस वन बाई टू भी दिखेगा। अच्छा एक छोटी सी बात, अगर प्लस वन बाई टू दिख रहा है तो फाइव में वन बाई टू ऐड कर सकते हैं क्या? अरे पाँच में आधा ऐड किया तो फाइव पॉइंट फाइव यानी इलेवन बाई टू, आप सुन रहे हो क्या? तो ये फाइव में अगर वन बाई टू ऐड किया so this is going to be कितना, इलेवन बाई टू। गौर से सुनते चले जाइएगा, है ना। सर मुझे टू अच्छा नहीं लग रहा है, तो ठीक है टू अच्छा नहीं लग रहा है तो एक काम करते हैं, यहाँ से टू बाहर लेकर आते हैं। तो टू जब यहाँ से बाहर लिया तो ये आया, यहाँ से जब टू बाहर लिया तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई, फोर आ जाएगा, और ऑफकोर्स यहाँ पे एक और टू तो ऑलरेडी था तो ये वन बाई फोर हो जाएगा। ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्या अब आपको दिख रहा है? अगर आपकी तसल्ली के लिए मैं लिखूँ इलेवन बाई फोर को, इलेवन बाई फोर को अंडर रूट इलेवन बाई टू का होल स्क्वायर माइनस दिस, तो क्या अब आपको नज़र आ रहा है? ये सीधा सीधा सा एक्सप्रेशन है sir, A square minus X square आपके डिनोमिनेटर में, जो कि आपका सीधा सीधा one upon two A times log x minus A upon x plus A होता है। अगर आपको ये सीधा सीधा फॉर्मूला याद है अपना A square minus X square को लेकर, अगर आप भूले नहीं हो तो। Do you all agree with that? अगर थोड़ा भी डाउट है, थोड़ी भी कंफ्यूजन है कि अगर आपको लग रहा है नहीं सर हमने तो x square minus A square का फॉर्मूला पढ़ा है, तो आप भली भांति उसे भी अप्लाई कर सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। कैसे करेंगे सर? नेगेटिव साइन कॉमन लेंगे तो यहाँ आपका नेगेटिव साइन आ जाएगा, और जब वो आप कॉमन लोगे तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा, और यहाँ पर under root eleven by two of course आपका क्या हो जाएगा, स्क्वायर आपका, एक सेकेंड है, ये टू था या फोर, मुझे एक बार बस क्रॉस चेक कर लेने दीजिए। यहाँ पर टू ही था, बढ़िया है ना। अगर यहाँ पर टू ही था तो ये आपका under root eleven by two का होल स्क्वायर हमारे पास होगा। आई होप ये फॉर्मूला तो आपने पढ़ा है क्या, one upon x square minus A square, ये हो जाता है आपका one upon two A log of x minus A upon x plus A. I hope ये बात तो आप भली भांति जानते हो। तो क्या यहाँ से मैं फाइनली अपना आंसर लिखने की तरफ बढ़ूँ, minus one by four zero to one. अब इंटीग्रेशन का साइन लगाने की जरूरत नहीं है, लिमिट पास करने के लिए हम अब अपना इंटीग्रेशन सॉल्व करेंगे। तो क्या आ जाएगा sir, one upon two A, तो वन अपॉन टू ए ने one upon one upon two तो है ही, और ए कितना है सर, ए है आपका under root eleven by two, तो इसका रेसिप्रोकल तो वो कितना हो जाएगा टू बाई रूट इलेवन, ठीक है, log of mod of x minus A, तो x minus one by two minus eleven by two है ना, x minus one by two minus under root eleven by two, और x प्लस ए, तो x क्या है, ये और आपका ए क्या है, रूट इलेवन बाई टू। इस तरीके से ये चीज़ें बनकर निकल कर आ रही हैं। और इसमें जो मुझे लिमिट रखनी है वो बस यही वेरिएबल वाला पार्ट है, तो इसमें जो लिमिट होगी वो ज़ीरो से वन तक इस तरीके से आप रखोगे। अब चीज़ें ट्राई करते हैं, ज़रा गौर से देखना, है ना। टू से तो टू कैंसिल, तो आई जो बचेगा वो बचेगा माइनस वन अपॉन कितना, फोर टाइम्स अंडर रूट इलेवन। इसे मत छेड़ो, आगे बढ़ो, है ना। यहाँ पर जो दिख रहा है वो दिख रहा है लॉग ऑफ, है ना। अब सुनना ध्यान से, जब मैं वन पास करता हूँ तो नोटिस करो, वन पास करते ही ये one, one minus one by two, one by two, one minus one by two, one by two, तो यहाँ जो मिलेगा वो क्या मिलेगा वो सुनना, लॉग ऑफ, है ना, मॉड ऑफ कितना, one by two minus root eleven by two divided by one by two plus root eleven by two. अच्छा, फिर माइनस करेंगे। अब आप लोअर लिमिट रखोगे, तो जब आप लोअर लिमिट रखोगे तो लॉग ऑफ कितना, मॉड ऑफ। जब ज़ीरो पास किया तो नेगेटिव नेगेटिव, यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव, तो वो नेगेटिव कॉमन ले ले रहा हूँ, कैंसिल कर दे रहा हूँ। तो न्यूमरेटर में one by two plus root eleven by two और डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर में one by two minus root eleven by two. क्या मेरी बातें कंफ्यूज तो नहीं कर रही हैं? क्या ये बातें बहुत अच्छे से समझ आ रही हैं? और यहाँ से आई थिंक ये कुछ ऐसा ही बन रहा है जैसा हम अभी तक सॉल्व करते हुए आए हैं। छोटा सा एक काम करते हैं, बड़े गौर से सुनिएगा स्टूडेंट, सिंपल सी पार्ट है, ध्यान से देखो। क्या मैं यहाँ पर देखो, अगर मैं इसे यहाँ पर देखो, पहली बात तो ये कि मॉड वॉड का क्या हाल है, क्या रिलेशन है, ज़्यादा अंदाज़ा नहीं है, पर यह पता है सर अंडर रूट इलेवन बताओ अप्रॉक्सीमेटली कितना होता है। मतलब मैं वन बाई टू और under root eleven by two को देखना चाह रहा हूँ, यही मेरी सारी क्लैरिटी क्लियर कर देगा ताकि मैं फाइनली मॉड को हटा पाऊँ। आप मेरी बात सुन रहे हो क्या? मॉड हटाने के लिए मेरे लिए सारी लड़ाई किससे लड़नी है, under root eleven by two से। स्वाभाविक सी बात है सर, ये टू और ये टू, तो अंडर रूट इलेवन और वन में बड़ा कौन सर? जाहिर सी बात है अंडर रूट इलेवन। तो under root eleven by two एक बड़ी वैल्यू होगी वन बाई टू से, तो ये नेगेटिव हो जाएगा। तो इसको पॉजिटिव बनाने के लिए क्या करेंगे, मतलब अगर इसका मॉड हटाना है तो इसका मॉड हटाने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं लिखूंगा under root eleven by two minus one by two. तो यहाँ क्या लिख लेंगे, under root eleven by two minus one by two. वहीं दूसरी ओर यहाँ भी जब मॉड हटाना है तो ये डिनोमिनेटर आपका नेगेटिव हो रहा है, तो इसको भी पॉजिटिव बनाने के लिए हम क्या लिख लेंगे, अंडर रूट आपका eleven by two minus one by two. अब ज़रा मैं अपनी सीधे सीधे प्रॉपर्टी अप्लाई करने की अगर कोशिश करूँ, अच्छा बाय द वे मैं इतनी फालतू की एक चीज़ करे जा रहा हूँ, पता नहीं क्यों दिमाग में नहीं आया है ना, मतलब ये टू हट सकता था बहुत देर से, चलो अब ठीक है, जो हुआ सो हुआ। न्यूमरेटर में अंडर रूट इलेवन माइनस वन दिख रहा है मुझे, न्यूमरेटर में अंडर रूट इलेवन माइनस वन दिख रहा है और डिनोमिनेटर में अंडर रूट इलेवन प्लस वन दिख रहा है। रैशनलाइज करके और कहानी खत्म कर सकते हो, पर अभी रुक जाओ, है ना, एक स्टेप और मुझे खत्म कर लेने दो, फिर बात करेंगे। ये क्या दिखेगा, ये दिखेगा under root eleven plus one और ये दिखेगा under root eleven minus one. अब सुनना ध्यान से, है ना। अगर मैं चाहूँ, अगर मैं चाहूँ तो एक काम करता हूँ, क्या यहाँ से इसका साइन चेंज कर दूँ, है ना। अगर इसका साइन चेंज किया तो यहाँ नेगेटिव, तो ये प्लस हो जाएगा और ये आपका माइनस। मैंने न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को इंटरचेंज किया है, क्यों किया वो देखो। अब ये भी वही, ये भी वही, समझ आई बात। तो ये कितना हो जाएगा, ये नेगेटिव और ये नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएंगे, तो ये नेगेटिव हटा दो और ये नेगेटिव हटा दो, ये पॉजिटिव हो गया, है ना। और ये लॉग है ही, और यहाँ पर आ जाएगा टू, क्योंकि ये पूरा पार्ट आपका हट जाएगा। ये सेम आइडेंटिकल पार्ट है तो इसमें ऐड हो जाएगा। सुन रहे हो क्या आप लोग? अब मेरा कहना है रैशनलाइजेशन परफॉर्म कर दोगे ना तो चीज़ें और अच्छी और आसान हो जाएंगी। जैसे पहला काम, ये टू का फोर कितना डबल, मैं अगले पेज पर ही लिख देता हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो, है ना। ध्यान से सुनना। यहाँ पर पहले तो टू का फोर डबल है, तो one by two times under root eleven log of. अब इस पार्ट को देखो, ये लिखा है under root eleven plus one under root eleven minus one. तो एक काम करते हैं, root over eleven minus one से, है ना, या root over eleven plus one से, क्योंकि डिनोमिनेटर में अंडर रूट नहीं रखते हैं, ऐसा कर लेते हैं, जो आपको ठीक लगे, है ना। तो जो आपको ठीक लगे इसे सिंप्लीफाई करने के लिए कर लो। मेरे ख्याल से ऐसा भी छोड़ दोगे तो कोई दिक्कत नहीं, और रैशनलाइजेशन करके भी लिखोगे वैसा भी लिख सकते हो। तो रैशनलाइज करके लिख देता हूँ, है ना। रूट इलेवन प्लस वन से मल्टीप्लाई किया, आपको दिख रहा है क्या? तो न्यूमरेटर में तो रूट इलेवन प्लस वन का स्क्वायर आ जाएगा, डिनोमिनेटर में क्या जाएगा, रूट इलेवन का स्क्वायर मतलब eleven minus one, eleven minus one क्या टेन। तो डिनोमिनेटर में टेन आना तय है, तो डिनोमिनेटर में तो टेन आ रहा है, लेकिन न्यूमरेटर में क्या आएगा सर? न्यूमरेटर में आएगा इसका square, under root eleven plus one का स्क्वायर। तो अंडर रूट इलेवन का square eleven, eleven plus one twelve. तो ये जो देगा वो आपको क्या देगा, twelve plus two times under root eleven. आप चाहें तो इसे शौक से सिंप्लीफाई करिए, one by two times under root eleven log of कितना भाई, टू कॉमन लिया तो six plus under root eleven upon five. This is going to be the final answer. क्या इसकी किसी भी स्टेप में कोई डाउट है? पूरा क्वेश्चन, पूरा एक्सप्लेनेशन समझ आया कि कैसे हुआ, कैसे निकला? I think एक आसान सा क्वेश्चन जिसे आप इस तरीके से आंसर लाकर ख़त्म करेंगे। आज का पहला असाइनमेंट क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक सी, आपकी सिंपल सी प्रॉपर्टी पर बेस्ड, ज़रा दिमाग लगाइए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। नेक्स्ट असाइनमेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देखिएगा ज़रा, क्या मैं अपनी स्टैंडर्ड यही डमी वेरिएबल के रिप्लेसमेंट वाली प्रॉपर्टी अप्लाई करके आंसर ला सकता हूँ? Here comes the next assignment question for the day. ज़रा देखिए क्या लिखा हुआ है, बात बन जाएगी। अगला असाइनमेंट क्वेश्चन कुछ लिख रहा है वो एफ और जी कंटीन्यूअस फंक्शन है जीरो से ए में, जो इस तरीके की कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं, तो आपको शो करना है कुछ। स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। और ये आज का आपका अगला असाइनमेंट क्वेश्चन बहुत ही आसान बेहुदा सा क्वेश्चन है, देखकर ही सॉल्व हो जाना चाहिए सच कहूँ तो। अगेन एक बहुत बेसिक सिंपल से क्वेश्चन के साथ हम आज अपना ये पार्ट कंक्लूड करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में एक अगले टॉपिक के साथ आपसे नई कहानी शुरू करेंगे इस प्लेटफॉर्म पर जो आपको free of cost quality online education दे रहा है किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। Thank you so much for watching this video.